नमस्कार आप देख रहे हैं गनतंतर नियोज पूर्वी सिंग भूम जिले के पटमदा और बोरम में अचानक सुक्रबार के दीन दस बजे से मौसम ने अपना मिजाज बदला हलकी बारिस के साथ कंकनी ठंड ने लोगों को जकर लिया मौसम विभाग के एक सब्तर पूर्व किये गे अनुमान के अधार पर मौसम में बदलाव दिखा हलकी बारिस के साथ कंकनी ठंड के साथ सुक्रबार को मौसम बदला हुआ दिखा सुभा से ही सुर्य देबता के दर्शन को लोग ललाईद दिखे अचानक ठंड होने के कारण बजार में भी लोग नहीं निकले सुर्य के दर्शन नहीं होने से घोर अंधिरा बना रहा अंगुई दंगरा के किसान हीरा ललमेतों ने बताया कि सुभा को घर के काम से बेल टंड बजार आया था अचानक मौसम ने अंगराई ली जिस कारण हलकी बारिश सुरू हो गई इस हलकी बारिश से पके टमाटर और तैयार गोभी में हलका असर पर सकता है मौसम के बदलते से बड़े ठंड से बच्चों और बुरों को दिकत होगी बिभाग दोरा बताए गए दो दिनों की बारिश से किसानों के साथ बजार में सरक किरारे सबजी बेचने बालों को भी मुस्किल होगी जाने पर बादल मोसम यह रहेगा तो आपका खती भी होगा, यह से गहूं है, तामाटर है, गोबी है, इसके लिए थोड़ा बुजुद के लिए जो खंदा का मोसम है, जो थोड़ा कटनाई से यह करना पड़ेगा, बुजुद के लिए, नहीं बर सकती है, बच्चा नहीं हो सकता है, देखिए मोसम क्या यह कर रहा है, अगर बिन बहर इसे जीते लगा तो किसान के लिए थड़ा कथी ही हो सकती है, खास करका हरा सर्भी तो पुराय होगा, गरिभी जो सब्वी बेच के रोजगार चला रहा है, इसवा मोसम रहे तो बेचने वाला लोग को भी किसान का वी दो मोगा, फटी जोगा